हेलो फूडीज़ तो हमने यहाँ पर दो कटोरी सूजी ले ली थी, उसे मिक्सर जार में डालकर बिल्कुल उसका पाउडर बना लिया। अब हम उसे एक थाल में डालेंगे, उसमें हम डालेंगे अजवाइन क्रश की हुई, थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स, एक बड़ा चम्मच नमक, अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर एक सॉफ्ट सा आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटे को हम 20 मिनट के लिए आराम करने देंगे, तब तक जो है हमारा आटा बढ़िया से सेट हो जाएगा। फिर उसकी लोइयाँ तोड़कर इस तरह से पतला सा उसे बेलेंगे। आप इसे जिस भी शेप में चाहें उस तरह से इसे कट कर सकते हैं। आज हम इसकी डायमंड शेप बना रहे हैं। याद रखें, शीट काफ़ी पतली होनी चाहिए। अब हम यहाँ पर तेल गरम कर चुके हैं। तेल में इन सभी डायमंड्स को डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर अलटते वलटते हुए क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और उसके बाद हमारे सूजी के स्नैक्स बनकर बिल्कुल रेडी हैं। पूरी रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल पूनम कौर रेसिपीज़ पर जाकर देख सकते हैं।